नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे संपूर्ण हिंदी साहित्य के व्याख्या सहित महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि हम मैराथन क्लास के माध्यम से रिवीजन करेंगे। जितने भी हम पहले प्रश्न कर चुके हैं, व्याख्या सहित जो हम प्रश्न कर रहे हैं, तो उन्हीं को बार बार हम रिवाइज करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। क्योंकि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है। सफलता का राज क्या है? निरंतर अभ्यास। आप जितना कंटेंट पढ़ रहे हो तो उनको अगर बार बार रिवाइज करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाओगे तो परीक्षा में आपको जो है किसी भी प्रकार की कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि जो क्वेश्चन हम एक बार पढ़ लेते हैं तो दोबारा जब हम पढ़ते हैं तो थोड़ी कन्फ्यूजन हो जाती है। एक बार पढ़ने से कुछ नहीं होता। प्रश्नों को जब हम बार बार रिवाइज करते हुए पढ़ते हैं तभी हमें वे याद रह पाते हैं। तो मैराथन क्लास के माध्यम से हम जो है अधिक अधिक प्रश्नों को करके जो है पिछले प्रश्नों को भी रिवाइज करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। बीच बीच में हम एक दो क्लास मैराथन क्लास भी रखते रहेंगे। तो इसी प्रकार से जो भी बच्चा TGT PGT परीक्षाओं की तैयारी कर रहा है या NTA NET की परीक्षा की तैयारी कर रहा है तो प्रश्न उत्तरों के अधिक से अधिक अभ्यास से ही आपको जो है सफलता मिलेगी। तो एक बात और बताने देना चाहती हूँ, भाई जितने हम प्रश्न ये कर रहे हैं तो ये PYQ है, कहीं ना कहीं पिछली परीक्षाओं में आए हुए हैं, कहीं ना चाहे SSSB_tgt_pgt_hindi में आए हुए हो या फिर NTA NET की परीक्षा में पूछे गए हो या फिर किसी भी अदर स्टेट की परीक्षा में पूछे गए हो। तो शुरुआत कर लेते हैं। प्रश्न नंबर 1, ब्रज भाषा का विकास किससे हुआ? ब्रज भाषा का विकास किससे हुआ? भाषा विज्ञान से संबंधित हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो सही आंसर आपको पता ही है। ब्रज भाषा का विकास जो है शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ और शौरसेनी अपभ्रंश से ब्रज भाषा का विकास हुआ, जो कि पश्चिमी हिंदी से निकलने वाली ये एक भाषा रही है। तो देख लेते हैं इससे संबंधित और अन्य तथ्य। ब्रज भाषा का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ। शौरसेनी अपभ्रंश से निकली पश्चिमी हिंदी और पश्चिमी हिंदी से जो है ब्रज भाषा, खड़ी बोली, हरियाणवी, ये सभी जो है पश्चिमी हिंदी से निकलने वाली बोलियां रही है। तो उसके बाद बात करें अगला जो हमारा तथ्य है, ब्रज भाषा एक क्षेत्रीय ग्रामीण भाषा है जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश तथा उत्तराखंड में बोली जाती है। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि एक ब्रज भाषा का बोलने का जो स्थान है वो कहाँ, कौन सा रहा है, कहाँ पर बोली जाती है, तो वो है पश्चिमी उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड में कौन सी भाषा बोली जाती है, ब्रज भाषा। उसके बाद बात करें आगे, इसके अलावा यह हरियाणा, राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ जनपदों में भी बोली जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। अन्य भाषाओं, भारतीय भाषाओं की तरह ये संस्कृत से जन्मी है। कहाँ से निकली है ब्रज भाषा? जो अन्य भारतीय भाषाएं निकली है, जहाँ जैसे कि जो मूल जननी रही है हिंदी की वो संस्कृत रही है। संस्कृत से निकली पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से फिर अपभ्रंश, अपभ्रंश से फिर धीरे धीरे जो है आगे विकास हुआ हिंदी और हिंदीतर भाषाओं का। तो वहीं से क्या मूल माना गया है संस्कृत भाषा को। इसके बाद बात करें आगे, इस भाषा में प्रचुर मात्रा में साहित्य उपलब्ध है, यानी कि ब्रज भाषा में अधिक से अधिक साहित्य लिखा जाने लगा। आप लोगों को पता ही है आदिकाल में तो इतनी रचनाएं नहीं मिली ब्रज भाषा में, लेकिन भक्ति काल तक आते आते जो है ब्रज भाषा का में साहित्य लिखा जाने लगा। जैसे कि सूरदास जो कवि है वो ब्रज भाषा के प्रसिद्ध कवि माने गए हैं। इसी प्रकार से अष्टछाप के कवियों ने अपनी रचनाएं ब्रज भाषा में की है। नंददास जी भी प्रमुख कवि माने गए हैं। और उसके बाद बात करें आगे, भक्ति काल में ब्रज भाषा और अवधी दो भाषाओं में ही जो है साहित्य रचा गया अधिक से अधिक। देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 2, अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम बताइए। तो अपभ्रंश की जो उत्तरकालीन अवस्था है, एक होती है पूर्वकालीन, पूर्व यानी कि पहले, अपभ्रंश से जो पहले की अवस्था है उसके बारे में हमें देखना है। फिर एक होती है उत्तरकालीन यानी कि बाद की, इसका नाम बताइए। तो क्या देखना है हमें, अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम। तो आपके आंसर आपके सामने ही, आपको पता ही है। अपभ्रंश के बाद जब हिंदी और अपभ्रंश के बीच में जो भाषा रही कड़ी मानी गई है वो रही है अवहट। किसी ने अवहट को अवहत कहा है, किसी ने अवहंस कहा है। तो अलग अलग विद्वानों ने इनके अलग अलग नाम दिए हैं। वो हम आदिकाल के जो भाषा विज्ञान के अंतर्गत जो भाषा विज्ञान का टॉपिक है उसमें हम पढ़ चुके हैं किस विद्वान ने क्या कहा है। तो देख लेते हैं और तथ्य हम अपभ्रंश के संबंध में देखें तो अपभ्रंश का परवर्ती रूप तथा उत्तरकालीन, पूर्ववर्ती रूप होता है पहले का और परवर्ती होता है बाद का। परवर्ती रूप भी कह सकते हैं या फिर उत्तरकालीन भी कह सकते हैं, का नाम जो है अवहट है, ये आपको पता ही है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, अपभ्रंश में कुल कितने स्वर थे? ये प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा गया है। अपभ्रंश में मूलतः कुल कितने स्वर माने जाते हैं? तो अपभ्रंश में कुल जो है 8 स्वर माने गए हैं। कहीं कहीं आपको किसी पुस्तक में 10 स्वर भी देखने को मिलेंगे। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा 8 स्वर। तो अपभ्रंश में कितने स्वर है? 8 स्वर। अपभ्रंश में केवल 8 स्वर थे और 8 स्वर वे कौन कौन से भी हम देख लेते हैं। ए, आ, ई, छोटी ई है भाई, ये टाइपिंग मिस्टेक हो गया, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, ए, ओ, ये जो है 8 स्वर माने गए हैं मूलतः अपभ्रंश के। उसके बाद बात करें आगे, एक सेकेंड भाई, ये हमारे 8 स्वर हो गए। यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक की वजह से यहाँ पे ई की जगह बड़ा उ आएगा और यहाँ छोटी ई आएगा, आप लोग गिन सकते हो। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है वो है मगही किस हिंदी प्रदेश की बोली है। मगही जो है किस हिंदी प्रदेश की बोली है, ये आपको ध्यान रखना है, इम्पोर्टेंट प्रश्न है। कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन सी बोली किस प्रदेश में बोली जाती है, किस हिंदी प्रदेश की बोली रही है। मगही, भोजपुरी, इस प्रकार से जो है बोलियों से संबंधित भी प्रश्न आते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा बिहार। बिहार जो है मगही बोली बिहार प्रदेश की रही है, बिहार हिंदी प्रदेश की। देख लेते हैं अगला जो हमारा तथ्य है, मगही बोली बिहार <coughs> सॉरी भाई बिहार में बोली जाती है। हिंदी की अनेक बोलियां उपभाषाएं हैं, यानी कि अनेक बोलियां अर्थात उपभाषाएं होती है। भारत में कुल 18 बोलियां हैं, जिसमें अवधी, ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली, बघेली, हाड़ौती, भोजपुरी, हरियाणवी, राजस्थानी, छत्तीसगढ़ी, मालवी, नागपुरी, खोरठा, पंचपरगनिया, कुमायूनी, मगही आदि प्रमुख रही हैं। और इनमें से कुछ में अत्यंत उच्च श्रेणी में भी साहित्य रचा गया है। ऐसी बोलियों में शामिल है ब्रजभाषा और अवधी। आप लोगों को पता ही है कि इन ब्रजभाषा और अवधी में साहित्य लिखा गया है। जैसे कि प्रसिद्ध कवि रहे सूरदास ब्रजभाषा के, और अवधी भाषा में अगर हम साहित्य की बात करें उदाहरण के तौर पर देखें तो रामचरितमानस जो कि महाकाव्य लिखा है तुलसीदास जी ने, रामचरितमानस आपको पता ही है। इसीलिए जो है उच्च उच्च श्रेणी का जो साहित्य है वो ब्रज भाषा और अवधी में लिखा गया है। उसके बाद बात करें आगे जो हमारा प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या 5, भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार बताइए। भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार क्या रहा है? तो इतिहास जो है भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार माना गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, प्रश्न संख्या 6, अपभ्रंश का मुख्य छंद क्या है? तो अपभ्रंश का मुख्य छंद आप सभी को पता है दोहा है। अपभ्रंश का मुख्य छंद जो है दोहा या दूहा है। जिस प्रकार प्राकृत को गाथा के कारण गाहाबंद कहा जाता है, उसी प्रकार अपभ्रंश को दोहाबंद भी कहा जाता है, ये आपको पता है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला प्रश्न हमारा, प्रश्न संख्या 7, आगरा का बोली क्षेत्र क्या रहा है? तो आगरा का बोली क्षेत्र इनमें से क्या रहा है? तो ब्रज जो है आगरा का बोली क्षेत्र रहा है। और अन्य तथ्य हम देख लेते हैं। तो डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने जॉर्ज ग्रियर्सन द्वारा निर्दिष्ट कन्नौजी क्षेत्र को ब्रज के क्षेत्र से अलग नहीं माना है। ये आपको इस विद्वान के अनुसार ध्यान रखना है कि डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने ग्रियर्सन द्वारा जो निर्दिष्ट कन्नौजी का क्षेत्र माना है वो ब्रज भाषा के क्षेत्र से अलग नहीं बताया है। अपने सर्वेक्षण के आधार पर उन्होंने कानपुर तक ब्रजभाषी क्षेत्र ही कहा है और उनके अनुसार ही प्रदेश के मथुरा, अलीगढ़, आगरा, बुंदेलशहर, एटा, मैनपुरी, बदायूं तथा बरेली के जिले इसके अंतर्गत आते हैं। और अवधि ब्रज भाषा में के क्षेत्र ये माने गए हैं। एक बार आप दोबारा से रिवाइज कर सकते हो क्योंकि पूछ लिया जाता है किस क्षेत्र में कौन सा क्षेत्र ब्रज भाषा से संबंधित नहीं है, जहाँ पर ब्रज भाषा का प्रयोग किया जाता है उससे संबंधित नहीं है या है, इस प्रकार से प्रश्न बनते हैं। तो आप देख सकते हो मेन तो उत्तर प्रदेश, अलीगढ़, आगरा, बुंदेल शहर रहे हैं और एटा भी रहा है। उसके बाद सभी इम्पोर्टेंट है भाई, ये कहीं ना कहीं ये पिछली परीक्षा में पूछे गए हैं। बरेली भी का क्षेत्र जिला भी जो है महत्वपूर्ण रहा है ब्रज के क्षेत्र में। और अवधि की बात करें तो अवधि लखनऊ, रायबरेली, सुल्तानपुर, बाराबंकी, उन्नाव इम्पोर्टेंट रहा है। हरदोई भी कई बार परीक्षा में आया है। सीतापुर, लखीमपुर, अयोध्या, जौनपुर, प्रतापगढ़, प्रयागराज। अब कौशाम्बी, अम्बेडकर नगर, गोंडा, बस्ती और बहराइच, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती तथा फतेहपुर, ये सभी जो है अवधि के क्षेत्र रहे हैं। उसके बाद खड़ी बोली के हम देख लेते हैं। खड़ी बोली के क्षेत्रों में शामिल है मेरठ, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, देहरादून के मैदानी भाग, अम्बाला, कलसिया और पटियाला के पूर्वी भाग, रामपुर और मुरादाबाद, ये सभी खड़ी बोली के क्षेत्रों में आते हैं। और छत्तीसगढ़ी के में शामिल है। छत्तीसगढ़ी भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में बोली जाने वाली एक अत्यंत ही मधुर व सरस भाषा रही है। छत्तीसगढ़ क्षेत्र में बोली जाती है, ये आपको पता है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या 7, मुल्लावजी की रचना है। मुल्लावजी की रचना, मुल्लावजी एक लेखक हुए हैं उर्दू के, तो उनकी रचना पूछी गई है। तो कुतुब मुस्तरी जो है मुल्लावजी की रचना है। इतना इम्पोर्टेंट तथ्य नहीं है तो देख लेते हैं, सिर्फ ये रचना का ही नाम पूछ लिया जाता है।
कि मुल्ला वजीर किसकी रचना है, अन्यथा इतने इससे संबंधित और इम्पोर्टेंट तथ्य नहीं है। देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रताप शाही की रचना नहीं है। इनमें से जो लेखक हुए हैं प्रताप शाही रीतिकाल के प्रमुख लेखकों में माने गए हैं, तो प्रताप शाही के रचना कौन सी नहीं है ये पूछा हुआ है। तो काव्य विलास, व्यंग्यार्थ कौमुदी, श्रृंगार मंजरी, ये तीनों के तीनों रचना प्रताप शाही की है, लेकिन नवरस तरंग जो है प्रताप शाही की रचना नहीं है। कवि बेनी परवीन ने नवरस तरंग लिखा है जिसमें नायक नायिका के भेद वर्णित है, यानी कि नवरस तरंग की रचना किन्होंने की? कवि बेनी परवीन ने। ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि कई बार नवरस तरंग भी इम्पोर्टेंट रचना है, परीक्षा में पूछ ली जाती है कि नवरस तरंग के लेखक कौन रहे हैं, तो कवि बेनी परवीन नवरस तरंग के लेखक रहे हैं, जिसमें किसका वर्णन किया गया है? नायक नायिका के भेद का वर्णन किया गया है। और प्रताप शाही रतन सेन बंदीजन के पुत्र रहे हैं और चरखारी बुंदेलखंड के महाराज विक्रम शाही के यहाँ रहते थे। इन्होंने 1882 ईस्वी में व्यंग्यार्थ कौमुदी 1886 में काव्य विलास की रचना की है। अगर व्यंग्यार्थ कौमुदी जो है प्रताप शाही की महत्वपूर्ण रचना रही है, कई बार परीक्षाओं में पूछी जाती है, तो आपको ध्यान रखना है। संवत में बताया गया है कि संवत 1882, अगर ईस्वी में आप पता करना चाहते हो तो 1882 से में से जो है आप 57 माइनस करके देख सकते हो, क्योंकि किसी भी पूछा जा सकता है, किसी भी रूप में संवत में भी रचनाएं पूछी जा सकती है और ईस्वी में भी पूछी जा सकती है। वो आप जो है ऑप्शन में देख करके आप समझ सकते हो कि किस में पूछी गई है, संवत में पूछी गई है या ईस्वी में। तो काव्य विलास इनकी रचना 1886 रही है। इन दोनों परम प्रसिद्ध ग्रंथों के अतिरिक्त निम्नलिखित और भी अन्य पुस्तकें इनके द्वारा लिखी गई है, वो और देख लेते हैं हम। प्रताप शाही जी की जयसिंह प्रकाश, क्योंकि कहीं से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है तो एक बार सर जो हम चीज़ों को देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, बार बार रिवाइज कर लेते हैं, अगर ऑप्शन में जब हमारे सामने वो प्रश्न आ जाता है तो हम आसानी से उसका आंसर सही कर सकते हैं। तो इतनी देख लेते हैं। जयसिंह प्रकाश, प्रताप शाही की श्रृंगार मंजरी, श्रृंगार शिरोमणि, अलंकार चिंतामणि, काव्य विनोद, रसराज की टीका, रतन चंद्रिका, जुगल नक्शिक और बलभद्र नक्शिक की टीका, ये जो प्रताप शाही की और अन्य रचनाएं हैं। क्योंकि ये पूछ लिया जाता है कि इनमें से प्रताप शाही की रचना कौन सी नहीं है, तो आपको सभी एक बार से देख करके आपको ये है आंखों के सामने से आपके निकल जाए तो अच्छा है, ताकि आप परीक्षा में अच्छे से पहचान सको। देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रताप शाही का जो कविता काल रहा है वो देख लेते हैं, 1880 से 1900 ईस्वी तक माना जाता है। और अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 9, छत्र प्रकाश प्रबंध काव्य के रचनाकार कौन रहे हैं? इम्पोर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। तो छत्र प्रकाश प्रबंध काव्य ये किस प्रकार का काव्य, अगर ये पूछ लिया जाए ये किस प्रकार का काव्य है, तो ये एक प्रबंध काव्य रहा है। और इसके जो रचयिता रही है, रचनाकार रही है, वो रही है लाल कवि। लाल कवि के प्रसिद्ध महाराज छत्रसाल की आज्ञा से उनका जीवन चरित्र छत्र प्रकाश में दोहों चौपाइयों के बड़े ब्यौरों के साथ वर्णन किया है। यानी कि जो छत्र प्रकाश रचना है, छत्र प्रकाश में जो उन्होंने लाल कवि जी ने महाराज छत्रसाल की जो जीवन चरित्र का वर्णन इसमें दर्शाया है दोहों के माध्यम से। दोहों के माध्यम से जीवन चरित्र दर्शाया है। तो इतिहास की दृष्टि से छत्र प्रकाश एक महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। और छत्र प्रकाश पुस्तक में छत्रसाल का संवत 1764 तक का जीवन वृत्तांत दिखाया गया है। पढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 10, निम्नलिखित में से कौन सा नीतिकार कवि नहीं है? इनमें नीतिकार कवि कौन सा नहीं है? तो कवि गिरिधर कवि राय जो है नीतिकार कवियों में शामिल नहीं है। रहीम दास, दीनदयाल गिरी, गिरिधर दास ये सभी नीतिकार कवि है। गिरिधर दास भारतेंदु बापू हरिश्चंद्र के पिता थे और ब्रजभाषा के बहुत ही प्रौढ़ कवि माने जाते हैं। इनका नाम बापू गोपाल चंद्र भी था, पर कविता में अपना उपनाम वे गिरिधर दास या गिरिधर या गिरिधन लिखते थे। भारतेंदु ने इनके संबंध में लिखा ही था। जिन श्री गिरिधर दास कवि रचे ग्रंथ 40, यानी इनके ग्रंथों के 40 जो ग्रंथों की संख्या जो है 40 मानी जाती है। कि इनके गिरिधर दास जी के, गिरिधर दास जी जो कि भारतेंदु जी के पिता रहे हैं, जिन्होंने नहुस नामक जो है नाटक लिखा था। भारतेंदु जी ने उनके नाटक को हिंदी का प्रथम नाटक भी माना था। ये सभी तथ्य हम जो है आगे चल के कर पढ़ेंगे नाटकों के अंतर्गत। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 11, निम्नलिखित में से किन लेखकों का संबंध फोर्ट विलियम कॉलेज से था? तो फोर्ट विलियम कॉलेज से इनमें से किन लेखकों का संबंध था ये आपको पता ही है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा लल्लू लाल और सहदल मिश्र, इन दोनों का जो संबंध फोर्ट विलियम कॉलेज से रहा है। उसके बाद देख लेते हैं जो हमारे अन्य तथ्य जो बनते हैं।
फोर्ट विलियम कॉलेज में लल्लू लाल को भाखा का मुंशी भी कहा जाता है। गिलक्राइस्ट को फोर्ट विलियम कॉलेज में हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष पर नियुक्त किया गया था। किसे हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया था फोर्ट विलियम कॉलेज के अंतर्गत, वो रहे है गिलक्राइस्ट। तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि प्रश्न पूछा जाता है। नासिकेत उपाख्यान की रचना सैदल मिश्र ने 1803 ईस्वी में की और इसकी भाषा जो रही है संस्कृतनिष्ठ। उसके बाद बात करें आगे, सैदल मिश्र इन दिनों कोलकाता के फोर्ट विलियम कॉलेज के कार्यरत भी रहे हैं और यह पुस्तक भी पाठ्य पुस्तकों के अभाव की पूर्ति की गिलक्राइस्ट की कोशिशों का ही परिणाम रहा था। और फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता में स्थित प्राच्य विद्याओं व भाषाओं के अध्ययन का केंद्र माना जाता है और इनकी स्थापना 10 जुलाई सन 1800 ईस्वी को तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड वेल्जली ने की। कई बार पूछा गया है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किन्होंने की, तो लॉर्ड वेल्जली ने की और कब की, 10 जुलाई 1800 ईस्वी में। इस संस्था द्वारा संस्कृत, अरबी, फारसी, बंगला, हिंदू, उर्दू आदि के हजारों पुस्तकों का अनुवाद भी किया गया है। और शिक्षा दीक्षा के लिए गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में वेल्जली ने ओरिएंटल सेमिनरी की स्थापना भी की है। बाद में फोर्ट विलियम कॉलेज में परिवर्तित हो गया। हिंदी, एक सेकंड भाई, उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या हमारा जो आगे है, प्रश्न संख्या 12। प्रश्न संख्या 12 जब हम देखें तो राग दरबारी उपन्यास में वर्णित गांव कौन सा रहा है, तो राग दरबारी उपन्यास में वर्णित गांव हमें देखना है तो शिवपालगंज जो है राग दरबारी उपन्यास में वर्णित गांव है, जो कि राग दरबारी विख्यात हिंदी साहित्यकार श्री लाल शुक्ल का एक व्यंग्यात्मक रचना रही है। इनके लिए उन्हें जो है 1969 ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। यह ऐसा उपन्यास है जो कि शिवपालगंज की कथा के माध्यम से आधुनिक भारतीय जीवन की मूल्यहीनता को सहजता से अनावृत करता है, यानी दर्शाता है। और मैरीगंज का जो वर्णन है हमें कहाँ मिलता है, वो मिलता है मैला आंचल में, जो कि मैला, सॉरी भाई एक सेकंड, जो कि फणीश्वरनाथ रेणु का प्रथम आंचलिक उपन्यास माना गया है मैला आंचल। मैला आंचल।
इसमें हमें मेरीगंज गांव का वर्णन मिलता है और शिवपालगंज का राग दरबारी के अंतर्गत। उसके बाद बात करें अगला जो हमारा प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का पहला उपन्यास माना गया है। बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित उनका प्रथम ऐतिहासिक हिंदी उपन्यास माना गया है और इनमें तीन प्रमुख पात्र रहे हैं, बाणभट्ट और भटनी और निपुणिया। कई बार निपुणिया पात्र पूछ लिया जाता है, निपुणिया पात्र जो है किस उपन्यास का है या किस लेखक के उपन्यास का है, तो ये आपको ध्यान रखना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित बाणभट्ट की आत्मकथा का जो पात्र है निपुणिया, जो कि बार बार परीक्षा में पूछा जाता है, भटिनी या निपुणिया किसका पात्र है, तो बाणभट्ट से तो आपको पता ही चल जाएगा बाणभट्ट की आत्मकथा का है, लेकिन ये दो पात्र प्रमुख रहे हैं, परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं। इस पुस्तक का प्रथम प्रकाशन जो है 1946 ईस्वी में राजकमल प्रकाशन ने किया है, राजकमल ने किया है भाई इसका प्रकाशन। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या 14, महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित उपन्यास कौन सा रहा है? तो पहला गिरमिटिया महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित उपन्यास रहा है। गिरिराज किशोर द्वारा रचित किसका उपन्यास है ये? गिरिराज किशोर का पहला गिरमिटिया जो है गिरिराज किशोर द्वारा रचित एक हिंदी उपन्यास है जो कि महात्मा गांधी पर आधारित है, जिसके नायक है मोहनदास। ये आपको ध्यान रखना है, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है पात्रों से संबंधित प्रश्न, तो मैंने हर प्रकार के प्रश्नों को इंक्लूड करने की कोशिश की है। कथनों से संबंधित पर जो है पात्रों से संबंधित या फिर जो है रचना या रचनाकारों से संबंधित या फिर किसी रचना के अंतर्गत क्या वर्णित किया है, सभी प्रकार के जो पिछली परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं उनको हमने लिया है। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 15, पीली आंधी उपन्यास की लेखिका कौन रही है? तो प्रभा खैतान जो है पीली आंधी उपन्यास की लेखिका मानी जाती है। पीली आंधी उपन्यास की लेखिका प्रभा खैतान है। इनके और अन्य उपन्यास है किनके? प्रभा खैतान के, क्योंकि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं लेखिकाओं से संबंधित भी जितनी भी रचनाएं हैं, निबंध है, उपन्यास है, नाटक है या फिर कोई भी जो महत्वपूर्ण रचना है जो किसी प्रसिद्ध लेखिका ने लिखी है, तो लेखिकाओं से संबंधित भी कई प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपको हर प्रकार से तैयारी करते हुए चलना है।
थोड़े जो करंट के प्रश्न है, जो कि नई नई रचनाएं हैं, उनको भी ध्यान में रखते हुए चलना है। किस रचना पर किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया 2000, जितने भी अभी ये हाल ही में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुए हैं 2000 के बाद जितने भी लेखक रहे हैं वे सभी करंट के अंतर्गत आएंगे। तो एक दो प्रश्न उन रचनाओं से संबंधित भी पूछ लिए जाते हैं जिस भी रचना पर पुरस्कार दिए जाते हैं। देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, आओ पे पे घर चले, छिन्नमस्ता, पीली आंधी, अग्नि संभवा और तालाबंदी, अपने अपने चेहरे, ये सभी रचनाएं जो हैं प्रभा खैतान की है। आप बार बार रिवाइज कर के याद कर सकते हो। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 16, घुमक्कड़ शास्त्र यात्रावृत्त के लेखक कौन माने जाते हैं? तो घुमक्कड़ शास्त्र यात्रावृत्त के लेखक इनमें से राहुल सांकृत्यायन माने जाते हैं। राहुल सांकृत्यायन आपको पता ही है, घुमक्कड़ जो यात्रा वृत्तांत में प्रसिद्ध लेखक रहे हैं। यात्रा उन्होंने बहुत सारी यात्रा वृत्तांत लिखे हैं, जो जिसमें कि राहुल सांकृत्यायन का मानना है कि घुमक्कड़ी मानव मन की मुक्ति का साधन होने के साथ साथ, यानी कि घूमना यानी हमें एक जगह से दूसरे जगह की जो हम यात्राएं करते हैं वहाँ में मन की मुक्ति प्राप्ति होती है, यानी कि मन की मुक्ति का साधन माना है उन्होंने। अपने क्षितिज विस्तार का भी साधन माना है। मन की मुक्ति तो होती है, साथ साथ ही अपने क्षितिज विस्तार का भी साधन उन्होंने माना है कि मतलब पूरा का पूरा पूरा जो हमारा कह सकते हैं कि हमारा संपूर्ण जो विस्तार है, संपूर्ण हमारा जो सोचने की शक्ति है, ये मानव जीवन की जो प्रवृत्ति है, सोचने की शक्ति या कल्पनाशीलता या और जितना भी वो अपने जीवन में जितना भी वो आगे बढ़ते हुए जो हम कहते हैं ना प्रोग्रेस कर रहा है, तो वही चीज़ें उन्होंने मन की मुक्ति के साथ साथ अपनी क्षितिज विस्तार का भी उन्होंने साधन माना है। किसको? घुमक्कड़ी को। उन्होंने कहा भी है कि कमर बांध लो भावी घुमक्कड़ो, यानी जो यात्रा करते हैं, जो इधर उधर जैसे जगह जगह जाकर जो है वहाँ पर वहाँ की प्रकृति का अनुभव करते हैं और देखते हैं कहाँ पर क्या चीज़ रही है। तो सभी उन्होंने ये कथन भी लिखा है, क्योंकि परीक्षाओं में कथनों से संबंधित भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि घुमक्कड़ बांध लो भावी कमर बांध लो घुमक्कड़ कमर बांध लो भावी घुमक्कड़ो, संसार तुम्हारे स्वागत के लिए बेकरार है। माफ़ी चाहूँगी भाई, मैं कई बार बोलते बोलते थोड़ा सा हम जल्द स्पीड से बोलते हैं तो शब्द इधर उधर होने लगते हैं, तो इसलिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी कि आपके सामने है तो आप पढ़ सकते हो। देख लेते हैं आगे। राहुल सांकृत्यायन ने अपनी यात्रा के अनुभवों को आत्मसात करते हुए उन्होंने घुमक्कड़ शास्त्र रचा था। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। गोवध निवारण की भावना से लिखा गया उपन्यास कौन सा है? गोवध निवारण की भावना से लिखा जाने वाला उपन्यास रहा है निसाई हिंदू, जो कि राधा कृष्ण दास द्वारा रचित उपन्यास है। तो देख लेते हैं इसके अन्य तथ्य। निसाई हिंदू उपन्यास के लेखक कौन है? राधा कृष्ण दास। और राधा कृष्ण दास किस और अन्य लेखक से संबंध रहा है उनका? जैसे कि मैं आपको बता ही देती हूँ, तो भारतेंदु जी के क्या रहे हैं, ममेरे भाई रहे हैं, फुफेरे भाई रहे हैं या उनके रियल के भाई रहे हैं। तो ये आप कमेंट बॉक्स में लिख करके आप बता सकते हो कि इन तीन ऑप्शनों में से मैं आपको से ये प्रश्न पूछना चाहती हूँ कि राधा कृष्ण दास का जो संबंध है भारतेंदु जी का निम्नलिखित में से किस प्रकार का संबंध रहा है? उनके ममेरे भाई है यानी कि मामा के भाई, या बुआ के बेटे रहे हैं, बुआ के भाई, या फिर उनके फूफा के भाई रहे हैं, या इनमें से कोई नहीं, आप बता सकते हो। तो देख लेते हैं 1889 ईस्वी में लिखित उपन्यास निसाई हिंदू में हिंदुओं की निसहायता और मुसलमानों की धार्मिक कट्टरता का चित्र इस उपन्यास में दर्शाया गया है तथा यह गोवध निवारण की भावना से लिखा गया उपन्यास है। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 18, विनायक किस उपन्यास का पात्र है? तो विनायक इनमें से किस उपन्यास का पात्र है? आपको पता ही है, नूतन ब्रह्मचारी का पात्र रहा है विनायक, और बालकृष्ण भट्ट का ये उपन्यास रहा है। विनायक हिंदी के का जो विख्यात साहित्यकार रहा है रमेश चंद्र शाह। रमेश चंद्र शाह द्वारा विनायक नाम से एक उपन्यास भी लिखा है इन्होंने विनायक, जिसके लिए उन्हें 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया। अगर जिस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार या कोई भी अन्य पुरस्कार प्राप्त हो जाता है तो वो अपने आप में इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो विनायक पात्र तो हमेशा ही परीक्षा में पूछा जाता रहा है कि विनायक किस उपन्यास का पात्र रहा है, लेकिन अगर रचना की बात करें तो हम रमेश चंद्र शाह की रचना रही है और रचना में क्या है, उपन्यास रहा है विनायक नाम से रमेश चंद्र शाह का, जिन्हें 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये तथ्य आपको ध्यान रखना है। मैं आपको बार बार इसीलिए रिवाइज करवाती हूँ ताकि आपको परीक्षा में किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई ना देखने पड़े। जो भी प्रश्न आपके सामने हो तो आप तुरंत उसका सही आंसर लगा सको और समझ के साथ जब आप प्रश्नों को पढ़ोगे, अपनी तैयारी को आगे बढ़ाओगे तो आधे से ज़्यादा प्रश्न तो आपके वैसे ही ठीक हो जाएंगे।
एक बार थोड़ा सा एनालिसिस करने की ज़रूरत होती है। हमें यहाँ पे ये पढ़ा था तो उसका आंसर ये हो जाएगा। तो इस प्रकार से थोड़ी सी समझ के साथ आप पढ़ोगे, रटना नहीं है, प्रश्नों को समझना है और एक दूसरे से लिंक करते हुए, जोड़ते हुए चीज़ों को आपको समझते हुए तैयारी करनी है। तो इससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। अगर वीडियो आपको भाई पसंद आती है, क्वेश्चन अच्छे लगते हैं या कंटेंट अच्छा लगता है, मेरे द्वारा पढ़ाई गई जो चीज़ें हैं वो आपको समझ आती है, तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का और अधिक मोटिवेशन मिलता है। और कमेंट्स करके भी बता दिया करो कि वीडियो आपको कैसी लगी। और सबसे एक बात और कहना चाहती हूँ भाई, मैं आपके प्यार का मैं आपको बहुत ही अधिक दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोग हमारे साथ धीरे धीरे जुड़ रहे हैं और हमारे द्वारा जो कराई जा रही हिंदी की संपूर्ण तैयारी के साथ जुड़ करके अपनी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो। मैं और अधिक अपने में सुधार करते हुए जो अच्छे कंटेंट के साथ क्लासेस लाने की पूरी पूरी कोशिश करती रहूँगी, ताकि आपको अधिक से अधिक इन क्लासेस के माध्यम से परीक्षा में लाभ मिले। तो देख लेते हैं अगला प्रश्न जो है हमारा प्रश्न संख्या 19। 12 बरस ले कुकर जिए अरु 16 लोली जिए सियार, किसकी पंक्ति है? तो आदिकाल के किस कवि की पंक्ति है ये? 12 बरस ले कुकर जिए अरु 16 लो जिए सियार, कई बार परीक्षाओं में पूछी गई है। तो ये पंक्ति है जगनिक कवि की। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं जगनिक कवि से संबंधित और अन्य तथ्य। परमाल रासों की रचना की थी इन्होंने, तो इसके रचयिता जगनिक रही है। इन पंक्तियों के 12 बरस ले कुकर जिए अरु जी 16 रो जिए सियार, 18 बरस क्षत्रिय जिए आगे जीवन को धिक्कार, इस प्रकार से आगे भी पंक्ति है ये। तो परमाल रासो 12वीं शताब्दी के कवि रहे हैं जगनिक, और इन्होंने किस ग्रंथ की रचना की है? एक रासो ग्रंथ लिखा है और ये 12वीं शताब्दी की रचना रही है परमाल रासो। यह आदिकालीन हिंदी साहित्य की एक वीरगाथात्मक रासो काव्य है और आज के समय में परमाल रासो का केवल एक आल्य खंड ही उपलब्ध है। ये आल्य खंड नाम से भी प्रसिद्ध रही थी ये रचना। इसके दो नाम थे, एक तो आल्यखंड, एक परमाल रासो। आल्यखंड नाम किसने दिया, ये हम जो है आदिकाल के अंतर्गत जब हमने रासो साहित्य पढ़ा था तो एक एक तथ्य को हमने डिटेल से पढ़ लिया था। हालांकि इस रचना के काल के विषय में काफ़ी मतभेद है, कहीं पर ये 12वीं शताब्दी की कही गई है तो कहीं पर 16वीं शताब्दी की भी रचना ये मानी गई है। तो कवि जगनिक जो कालिंजर और महोबा के राजा परमाल के दरबारी कवि रहे हैं, उनके द्वारा रचित रचना रही है ये। और इसमें आल्य और उद्दल दो वीर योद्धाओं का वीरता का वर्णन इसमें किया गया है। ये भी आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 20, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो शब्द का संबंध किस शब्द से माना है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो शब्द का जो संबंध है वो रसायन से माना है। वैसे तो अलग अलग विद्वानों ने रासो शब्द की उत्पत्ति या रासो शब्द का संबंध अलग अलग शब्दों से माना है। ऑप्शन में जो दिए गए हैं रसिक से, रास से, रासक से, किन किन विद्वानों ने माने हैं ये भी हम एक बार देख लेते हैं। रासायन रामचंद्र शुक्ल द्वारा जो रसायन शब्द से जो रासो शब्द की उत्पत्ति मानी है उससे संबंधित और अन्य तथ्य हम देख लेते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो की उत्पत्ति रसायन से मानी है। बिसलदेव रासो में काव्य का अर्थ का जो रसायन शब्द बार बार आया है, यानी कि जो बिसलदेव रासो में काव्य के अर्थ में जो रसायन शब्द बार बार आया है उसी के आधार पर जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन से ही मान ली गई है। अतः हमारी समझ में यह रसायन शब्द से होते हुए यह रासो हो गया। रसायन से जैसे जैसे आगे शब्द में परिवर्तन हो गया तो वहीं से रसायन शब्द से ही रासो शब्द निकल गया। ये उनका मानना है कि इनका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। और रसिक से मानी है, अन्य ऑप्शन में जब हमने देखा रसिक, रास और रासक से किन्होंने मानी, तो रसिक से मानने वाले विद्वान रहे हैं नरोत्तम स्वामी। नरोत्तम स्वामी ने रासो शब्द की उत्पत्ति किससे मानी है? रसिक से। और रास से मानने वाले विद्वान रहे हैं गौरी शंकर ओझा। और रासक से मानने वाले रहे हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 21। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किसे हिंदी का प्रथम कवि माना है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार हिंदी का प्रथम कवि कौन रहा है? हिंदी का प्रथम कवि भी अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग कवियों को घोषित किया है, लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अब्दुल रहमान को हिंदी का प्रथम कवि माना है। तो अब्दुल रहमान को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का प्रथम कवि माना है। सरहप्पा को माना है राहुल सांकृत्यायन ने। और अन्य ऑप्शनों को हम देखें तो सरहप्पा को किन्होंने माना, स्वयंभू को, पुष्यदंत को, इन कवियों को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना? तो सरहप्पा को मानने वाले रहे हैं राहुल सांकृत्यायन, स्वयंभू को मानने वाले रहे हैं रामकुमार वर्मा और पुष्यदंत को माना है शिव सिंह सेंगर ने। इस प्रकार से अलग अलग विद्वानों ने हिंदी का प्रथम कवि अलग अलग माना है। एक प्रश्न अवश्य ही पूछा जाता है, हिंदी का प्रथम कवि कौन है, किस विद्वान के अनुसार, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इनको आप बार बार रिवाइज करोगे तभी याद रहेंगे ये, अन्यथा आप भूल जाओगे।
बढ़ते हैं आगे, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही होता था, लेकिन बार बार जब हमने तथ्यों को हम बार बार पढ़ते हैं तो कंटेस्ट हो जाते हैं हमारे। देख लेते हैं अगला जो प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 22, संविधान के 92वें संशोधन अधिनियम द्वारा यानी 2003 में जो 92वां संशोधन हुआ था उसमें कितनी भाषाओं को, भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया। प्रश्न संख्या हम 22 में देखेंगे तो संविधान में 92वें संशोधन में 2003 में जब हुआ तो कितनी भाषाओं को भारतीय भाषाओं में शामिल किया गया, ये पूछा हुआ है। वैसे कुल मिलाकर हम संविधान में हमारी जो वर्णित भारतीय भाषाओं को कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है, केवल 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। और शुरुआत में जब शुरुआत हुई थी संविधान में 8वीं अनुसूची में जो है 14 भाषाओं को शामिल किया गया था, लेकिन उसके बाद एक भाषा को और जोड़ दिया गया सिंधी, फिर उसके बाद 3 को जोड़ा गया, फिर उसको 4 भाषाओं को जोड़ा गया। किस किस संशोधन में और कौन से सन में वह संशोधन किया गया और किस भाषा को जोड़ा गया, इससे संबंधित हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। और ये भी पूछ लिया जाता है शुरुआत में कितनी भाषाएं थी हमारे भारतीय संविधान में, कितनी भाषाओं को शामिल किया गया था 8वीं अनुसूची में। तो इससे संबंधित एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य है भाई, एक प्रश्न अवश्य ही पूछा जाता है इससे संबंधित, भाषाओं से संबंधित। तो देख लेते हैं, सभी तथ्यों को हम देख लेते हैं, समझ लेते हैं एक बार कि हमारे भारतीय संविधान में 8वीं अनुसूची में निम्नलिखित 22 भाषाएं शामिल है। फिलहाल में वर्तमान में अगर पूछ ली जाए तो कितनी भाषाएं शामिल है, तो 22 भाषाएं, ये आपको ध्यान रखना है। और उन 22 भाषाओं में कौन कौन सी भाषाएं शामिल है ये हम देख लेते हैं। एक बार हमने सूची बनाई हुई है, असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। ये कुल 22 भाषाएं हमारे संविधान में वर्तमान में शामिल है। और पहले शुरुआत में कितनी भाषाएं थी, इन भाषाओं में से 14 भाषाओं को संविधान में प्रारंभ में ही शामिल कर लिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से 2-3 प्रश्न बनते हैं, तो एक एक चीज़ को बिल्कुल ध्यान से समझते हुए करना है। और सबसे पहले जब संशोधन हुआ, 14 भाषाओं को जब शामिल किया गया तो 1967 ईस्वी में एक संशोधन किया 8वीं अनुसूची में ही, और इसमें को एक भाषा को जोड़ा गया। 1967 में कौन सा संशोधन हुआ, 21वां संशोधन, और उसमें कितनी भाषा को जोड़ा गया, केवल एक भाषा को संविधान द्वारा 8वीं अनुसूची में शामिल किया गया।
उसके बाद 1992 में 71वां संशोधन हुआ। सबसे पहले 1967 में कौन सा संशोधन हुआ? 21वां, और उसमें सिंधी भाषा को जोड़ा गया, केवल एक भाषा को। फिर जब दोबारा संशोधन किया गया 1992 में 71वें संशोधन में भाषाओं से संबंधित जब संशोधन हुआ तो उसमें कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली तीन भाषाओं को जोड़ा गया। आप नमक से भी याद रख सकते हो क्योंकि ये ट्रिक है नमक, क्योंकि तीन भाषाओं को जोड़ा गया। कौन कौन सी? नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, इन तीन भाषाओं को जोड़ दिया गया 71वें संशोधन में 1992 में। सन भी पूछ सकते हैं या ये पूछ सकते हैं कौन सा संविधान संशोधन में नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी को जोड़ा गया या कौन कौन सी भाषाओं को जोड़ा गया। किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपको समझ लेना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं 2003 में जब संशोधन हुआ, कौन सा? 92वां, जो कि हमारे प्रश्न में है, पूछा गया है। तो 92वें संशोधन के अधिनियम में वर्ष 2004 से प्रभावी हुआ, यानी कि संशोधन हुआ 2003 में, लेकिन जब वो लागू किया गया 2004 हो गया था। और बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, इन चार भाषाओं को जोड़ा गया। कौन कौन सी? बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, इन चार भाषाओं को 8वीं अनुसूची में शामिल किया गया। कितनी को? चार भाषाओं को, इस जो कि हमारे प्रश्न में पूछा गया है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी 23। हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने करके अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का उक्त कथन किस कवि के संबंध में है? तो ये जो कथन है किस कवि के संबंध में कहा गया है कि हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेने पड़ेगा। इन्हीं का नाम लेने पड़ेगा यानी किन का नाम लेना पड़ेगा, किस साहित्यकार के बारे में कहा है, तो ये आपको बताना है। तो हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने करके अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा। तो इसका जो नाम किस साहित्यकार के संबंध में कहा है, तो ये जयश्री जी के संबंध में कहा है, जो कि सूफी प्रसिद्ध एक सूफी कवि रहे हैं जिन्होंने पद्मावत की रचना की है। देख लेते हैं, इससे संबंधित कुछ कोई तथ्य नहीं है, ये दोबारा से ये कथन दे दिया गया है। तो देख लेते हैं, बढ़ते आगे, प्रश्न संख्या 24। हीन भय जलमीन अधीन कहा कति मोह अकुलानी समाने, नीर स्नेही को लाए कलंक निराश कायर त्यागत पराने। जो ये पंक्तियाँ है, उपयुक्त पंक्तियाँ, नीर स्नेही में कौन सा अलंकार है, तो ये पूछा गया है। तो नीर स्नेही में जो है यहाँ पर सहसंश्लेष अलंकार है, और सहसंश्लेष अलंकार किस प्रकार से है देख लेते हैं। जब किसी काव्य पंक्ति के किसी पद विशेष को तोड़कर भंग करके, यानी कि यानी कि उसका भंग करके उसके दो अर्थ निकलते जाए, वहाँ पर सहभंग श्लेष अलंकार होता है। कि श्लेष अलंकार वो होता है जो शब्द होते हैं एक शब्द से कई अर्थ चिपके हुए होते हैं और जब उनको भंग करके तोड़ करके जो शब्द जो पद निकलते हैं उनसे जो होता है वे बनते हैं सहभंग श्लेष अलंकार। नीर स्नेही यानी कि नीरस स्नेही, नीर स्नेही से दो अर्थ निकलते हैं हमारे, कौन कौन से? एक तो नीर स्नेही हो जाएगा और एक हो जाएगा नीरस स्नेही में नीरस स्नेही से अलग अलग करके अर्थबोध होता है। ये आप देख सकते हो। बढ़ते हैं आगे, दो अर्थबोध हो गए हमारे, एक तो नीर स्नेही, एक हो गया नीरस स्नेही। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 25, भिखारी दास के काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया गया है? तो भिखारी दास के काव्य निर्णय में सर्वांग विवेचन किया गया है। काव्य शास्त्र के अंतर्गत जो हम भारतीय काव्य शास्त्र में जितने भी हमारे भारतीय काव्य शास्त्र लेखक रहे हैं, संस्कृत आचार्य रहे हैं, उन्होंने अपने ग्रंथों में जो जिस जिस प्रकार से जो लक्षण ग्रंथों का प्रयोग करते हुए सभी अंगों का प्रयोग किया है, उसी प्रकार से जो है रीतिकाल के कवियों ने भी भारतीय का संस्कृत के आचार्यों का अनुकरण करते हुए अपनी रचनाएं लिखी थी। उस प्रकार से भिखारी दास ने जब अपना काव्य निर्णय लिखा है तो उसमें सर्वांग निरूपण विवेचन किया है, सर्वांग विवेचन किया है, यानी कि काव्य प्रयोजन, काव्य हेतु, अलंकार, रस, भाव, ध्वनि, गुणीभूत, व्यंग्य, तुक, गुण आदि का इन्होंने अपने काव्य निर्णय में विवेचन किया है। उसके बाद बात करें आगे, प्रश्न संख्या हमारी 26। प्रश्न संख्या 26 में हम देख लेते हैं रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी की भाषा के बारे में क्या कहा है। तो रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी की भाषा के बारे में क्या कहा है? तो इन्होंने माना है बिहारी की भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि बिहारी की भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक है, वाक्य रचना व्यवस्थित है और शब्दों के रूप का व्यवहार एक निश्चित प्रणाली पर है। यह बात बहुत कम कवियों में पाई गई है। भूषण और देव के शब्दों का व्यवहार किया है। बिहारी की भाषा इस दोष से बहुत कुछ मुक्त है। ये पूरा का पूरा कथन है जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा दिया गया है बिहारी जी के संबंध में। तो आप देख सकते हो, क्योंकि कथनों से संबंधित भी हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, जहाँ कलह तह सुख नहीं, कलह सुखन को सूल, सबे कलह एक राज में, राज कलह को मूल। ये पंक्ति है। इस दोहे के द्वारा कवि ने अतीत कालीन चित्तवृत्ति का वर्णन किया है। यानी किस कवि ने की पंक्ति है ये पूछा हुआ है, तो सही आंसर हो जाएगा हमारा नागरीदास। नागरीदास जी की पंक्ति रही है। नागरीदास जी के संबंध में अन्य तथ्य जब हम देखें तो नागरीदास का वास्तविक नाम सावंत सिंह है। ये किशनगढ़ के राजा थे। गृह कलह से उबर कर ये वृंदावन चले गए। वही विरक्त भक्त के रूप में रहने लगे। आगे चलकर नागरीदास जी के नाम से ये प्रसिद्ध हो गए। उसके बाद प्रश्न संख्या 28 देख लेते हैं। मुड़ मुड़ कर देखता हूँ किसकी आत्मकथा है, तो आप सभी को पता है राजेंद्र यादव की ये प्रसिद्ध आत्मकथा रही है। मुड़ मुड़ कर देखता हूँ कई बार परीक्षाओं में पूछी भी गई है। राजेंद्र यादव ने 8 उपन्यास तथा 150 से अधिक कहानियाँ लिखी है। प्रेत बोलते हैं, उखड़े हुए लोग, कुल्टा, सह और मात, एक मुस्कान, अनदेखी अनजाने पुल, मंत्र बुद्धि, एक था शैलेंद्र इनके उपन्यास है। ये इनके प्रमुख उपन्यास रहे हैं। कौन कौन से? 8 प्रमुख उपन्यास रहे हैं और 150 से अधिक कहानियाँ रही हैं। तो उनमें प्रमुख जो रचनाएं दे रखी है वे प्रेत बोलते हैं, उखड़े हुए लोग, कुल्टा, सह और मात, एक मुस्कान, अनदेखे अनजाने पुल, मंत्र बुद्धि, एक था शैलेंद्र। ये सभी के सभी इनके प्रमुख उपन्यास रहे हैं। रेखाएं, लहरें और परछाइयाँ, देवताओं की मूर्तियाँ, खेल खिलौने, जहाँ लक्ष्मी कैद है, अभिमन्यु की आत्महत्या, छोटे छोटे ताजमहल, टूटना आदि इनके प्रमुख कहानी संग्रह रही है। कौन कौन से कहानी संग्रह रही है राजेंद्र यादव जी के? ये रही है रेखाएं, लहरें और परछाइयाँ, देवताओं की मूर्तियाँ, खेल खिलौने, जहाँ लक्ष्मी कैद है। कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है जहाँ लक्ष्मी कैद है किसकी कहानी संग्रह है। अभिमन्यु की आत्महत्या, छोटे छोटे ताजमहल भी कई बार परीक्षा में पूछी गई है और टूटना भी। ये तीन ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जहाँ लक्ष्मी कैद है, छोटे छोटे ताजमहल और टूटना राजेंद्र यादव के प्रमुख कहानी संग्रह रहे हैं। उपन्यास और कहानी संग्रह दोनों देख लिए आप लोगों ने। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या 29। मणिकर्णिका के लेखक कौन माने गए हैं? मणिकर्णिका के लेखक रहे हैं आपको पता ही है तुलसीराम। तुलसीराम जो है, तुलसीदास नहीं है ये, तुलसीराम है, एक अन्य लेखक रहे हैं जो कि दलित लेखक के रूप में रहे हैं। तो तुलसीराम जो है उन्होंने मणिकर्णिका नामक रचना लिखी है। बनारस में आने पर जीवन के अंत के प्रतीक मणिकर्णिका से ही लेखक का नया जीवन शुरू हुआ है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न संख्या हमारी 30।
महाकाल उपन्यास के लेखक कौन रहे हैं? तो महाकाल उपन्यास के लेखक रहे हैं अमृतलाल नागर। अमृतलाल नागर का प्रसिद्ध उपन्यास है महाकाल। कई बार परीक्षाओं में अमृतलाल नागर के उपन्यासों को क्रम वाइज भी दे दिया जाता है और अमृतलाल नागर के जितनी भी प्रमुख रचनाएं हैं उनको पूछ लिया जाता है। तो देख लेते हैं अमृतलाल नागर द्वारा रचित प्रमुख रचनाएं। अमृतलाल नागर की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार है कि सबसे पहले उपन्यास हम देखें तो महाकाल 1947, बूंद और समंदर 1956, शतरंज के मोहरे 1959, सुहाग के नूपुर 1960, अमृत और विष 1966, सात घूंघट वाला मुखड़ा 1968, एकदा नैमिषारण्य 1972, मानस का हंस 1973, जिसमें कि तुलसीदास जी के जीवन का वर्णन किया गया है, नाचो बहुत गोपाल 1978, ये इनके प्रमुख उपन्यास रहे हैं। एक और उपन्यास है खंजन नैन, जो कि उसमें सूरदास जी के जीवन का वर्णन है। इस प्रकार से जो ये प्रमुख प्रमुख रचनाएं हैं उनको हमने इंक्लूड किया है। हमने जैसे कि अपने इन प्रश्न उत्तरों के माध्यम से हमने सिर्फ उन्हीं तथ्यों को लिया है जो कि परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं, उससे संबंधित इम्पोर्टेंट तथ्य हैं, वरना बिल्कुल ऐसा नहीं है कि कहीं से कुछ भी जो इम्पोर्टेंट नहीं है उसको भी हमने लिया है, ऐसा नहीं है। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 31। ये प्रश्नों को आप देख करके आप समझ भी सकते हो क्योंकि आप भी बहुत समय से तैयारी भी कर रहे होंगे और जो बिल्कुल नए बच्चे तैयारी कर रहे हैं तो वे बिल्कुल पीछे के प्रश्नों को आप जो है अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए आपको तैयारी करनी है, क्योंकि जब आप पिछले सालों के प्रश्नों को देखोगे, पढ़ोगे तो आपको समझ आएगा कि हाँ इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमने उन्हीं सब महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया है जो कि पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और इम्पोर्टेंट तथ्यों के आधार पर ही हम अपनी तैयारी को धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं। तो देख लेते हैं प्रश्न संख्या 31, सिंधी भाषा का विकास अपभ्रंश की किस बोली से माना जाता है? तो भाषा विज्ञान से संबंधित प्रश्न है ये। तो सिंधी भाषा का विकास अपभ्रंश की बराचड़ बोली से माना जाता है। बराचड़ अपभ्रंश में सिंधी का विकास हुआ, पेचासी से हुआ। पेचासी से किसका हुआ? लहंदा और पंजाबी का। मागधी से विकास हुआ बिहारी, बंगला, उड़िया, असमिया का और अर्धमागधी से हुआ पूर्वी हिंदी का। पूर्वी हिंदी से तीन बोलियां निकल कर आई, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 32।
किस समीक्षक विद्यापति की पदावलियों को जीव और आत्मा के संबंध का रूपक मानते हैं? तो कौन सा ऐसा समीक्षक है जो विद्यापति की पदावलियों को जो है जीव और आत्मा के संबंध का रूपक मानते हैं? वो रहे हैं आनंद कुमार स्वामी। आनंद कुमार स्वामी ने विद्यापति की पदावली को जीव और आत्मा का रूपक माना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 33। कमलेश्वर द्वारा रचित कहानी नहीं है। इनमें से कमलेश्वर द्वारा रचित कहानी कौन सी नहीं है? तो एक और जिंदगी जो है कमलेश्वर जी की कहानी नहीं है, अन्यथा तीन कहानियाँ ये जो राजा निर्वंशिया, मांस का दरिया, कस्बे का आदमी, ये तीनों कहानियाँ कमलेश्वर जी द्वारा रचित है। उपयुक्त विकल्पों में एक और जिंदगी जो कहानी है वो किनकी है? मोहन राकेश की है। 1961 में जो कहानी लिखी गई एक और जिंदगी मोहन राकेश की है। मोहन राकेश प्रसिद्ध लेखक रहे हैं। उसके बाद बात करें आगे, राजा निर्वंशिया कस्बे 1957 में, कस्बे का आदमी 1958 में, मांस का दरिया 1966 में कमलेश्वर जी की प्रमुख कहानियाँ रही है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या 34। इनमें से कौन सी कीर्ति वृंदावन लाल वर्मा की है? वृंदावन लाल वर्मा की इनमें से कौन सी कीर्ति है? गोदान आपको पता है, प्रसिद्ध उपन्यास रहा है प्रेमचंद जी का, भगवती चरण वर्मा का चित्रलेखा, यही सच है मनु भंडारी का है। तो भुवन विक्रम जो है ये वृंदावन लाल वर्मा की रचना रही है। तो वृंदावन वर्मा का एक उपन्यास है भुवन विक्रम, और शेष जो अन्य रचनाएं हैं जो कि 1957 में लिखा गया भुवन विक्रम, ये भी आप देख सकते हो। शेष जो रचनाएं हैं, गोदान 1936 में प्रेमचंद जी का, चित्रलेखा 1934 में भगवती चरण वर्मा का और मनु भंडारी 1996 में की रचना रही है। यही सच है। बढ़ते हैं आगे, यही सच है मनु भंडारी जी का। थोड़ा स्पीड से बोलते बोलते भाई पता भी नहीं चलता मैं क्या <laughs> बोल रही हूँ, तो इसके लिए आप थोड़ा सा, क्योंकि आपके सामने क्वेश्चन भी है और उसका डिटेल से ऑप्शन भी है, तो कहीं पर अगर शब्दों में कुछ थोड़ी सी हेर फेर हो जाती है तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी, क्योंकि आप समझ सकते हो। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 35। सुख सागर के रचनाकार कौन रहे हैं? तो सुख सागर प्रमुख रचना है, परीक्षाओं में पूछी गई है। तो मुंशी सदा सुखलाल के रचनाकार जो रहे हैं सुख सागर, जो कि फोर्ट विलियम कॉलेज में जो ये चार प्रमुख लेखक रहे हैं, इन्होंने अपना योगदान दिया था। जो सदा सुखलाल नियाज ने विष्णु पुराण के आधार पर खड़ी बोली में सुख सागर की रचना की थी। आरंभिक खड़ी बोली की रचनाओं में सुख सागर का महत्व, खड़ी बोली की रचनाओं में सुखसागर एक महत्वपूर्ण ग्रंथ रहा है जो कि सदा सुखलाल नियाज जी का है। फोर्ट विलियम कॉलेज में जैसे कि सदा सुखलाल नियाज का संबंध भी रहा है, लल्लू लाल का और सैदल मिश्र और ईशा अल्लाह खां, ये चार प्रमुख जो लेखक रहे हैं। इन्होंने सबसे पहले जब खड़ी बोली और ब्रज भाषा में जब रचनाएं की शुरुआत की थी उसमें अपना योगदान दिया था। उसके बाद बात करें प्रश्न संख्या 36, संध्या भाषा से अभिप्राय है, तो इनमें से संध्या भाषा से अभिप्राय क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा ऊपर से लोक विरोधी अर्थ देने वाली किंतु साधना के विशुद्ध अर्थ को स्पष्ट करने वाली भाषा ही क्या कहलाती है? संध्या भाषा। उसके बाद देख लेते हैं संध्या भाषा से अभिप्राय। संध्या भाषा सिद्धों द्वारा अपनी अंत साधनात्मक अनुभूतियों को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त भाषा है। इसमें प्रतीकों के माध्यम से जो है अंतरात्मक साधनात्मक अनुभूति को व्यक्त किया जाता है, इसलिए इसका तात्पर्य प्रतीकों के खुलने पर ही प्रकट होता है। सिद्धों ने अपनी रचनाएं मुख्यतः अपभ्रंश और पुरानी हिंदी में की है। संध्या भाषा वास्तव में इन रचनाओं में प्रयुक्त भाषा शैली है। ये एक प्रकार की भाषा, संध्या भाषा जब हम कहते हैं तो ये एक प्रकार की भाषा न होकर के ये क्या है, ये भाषा शैली है। इस पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इसी शैली का जो प्रयोग कबीरदास जी ने अपनी भाषा में जो उलट भाषा जब उन्होंने लिखी थी तो सिद्धों की संध्या भाषा शैली का की ही प्रयोग किया हुआ है। तभी हम कहते हैं कि कबीरदास जी ने जो अपने जितने भी उन्होंने जो प्रेम की वो भावना है, जो प्रेम संबंधी जो रचनाएं की, जो दोहे लिखी है, उनका जो आधार उन्होंने सूफी कवियों को माना है। संध्या भाषा को उन्होंने सिद्धों से लिया है, नाथों से उन्होंने जो उनका हठयोग लिया है। तो इस प्रकार से किस किस से जो है कबीरदास जी ने लेते हुए जो अपने दोहों में प्रयोग किया है और उनका आधार माना है। तो इस प्रकार से बहुत सारे तथ्य बनते हैं जो हम कबीरदास जी को जब हम पढ़ रहे थे तो एक बार तो हम पहले कर चुके हैं और फिर रिवीजन के तौर पर मैं आपको दोबारा से करा दूंगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ते हैं आगे। नाथों ने संध्या भाषा का प्रयोग अपनी रचनाओं में किया है और यहीं से जो है कबीरदास जी ने की उलटबासियों में भी हमें देखने को मिलता है। और ये कहाँ से लिया गया है? ये जो है सिद्धों की संदर्भ भाषा से इन्होंने लिया है। पढ़ते हैं आगे प्रश्न संख्या 37। हिंदी साहित्य के रीतिकाल का श्रृंगार काल नाम निम्नलिखित में से किस लेखक ने दिया, किस इतिहासकार ने दिया, ये आपको बताना है। तो हिंदी साहित्य के रीतिकाल को जो श्रृंगार काल नाम देने वाले विद्वान रहे हैं विश्वनाथ मिश्र। रीतिकाल को किस विद्वान ने क्या नाम दिया, ये हम रीतिकाल के अंतर्गत हमने नामकरण जब पढ़ा था तो कर चुके थे, तो एक बार फिर से हम देख लेते हैं। तो रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम दिया विश्वनाथ ने और हिंदी साहित्य का अतीत विश्वनाथ जी का प्रमुख ग्रंथ रहा है। आदिकाल को विश्वनाथ ने वीर काल कहा है और रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को वीर गाथा काल कहा है। तो ये थोड़ा थोड़ा डिफरेंट करते हुए प्रश्न बनते हैं, तो आपको ध्यान से समझते हुए प्रश्नों को करना है कि पूछा क्या गया है। तो मिश्र बंधुओं ने सिंह अलंकृत काल कहा है, किस काल को? रीति काल को, ये आपको ध्यान रखना है। क्या कहा है मिश्र बंधुओं ने? अलंकृत काल। उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो है रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल व रीतिकाल नाम दिया है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने कलाकाल कहा है रीतिकाल को, डॉक्टर रसाल ने काव्यकाल कहा है और विश्वनाथ प्रसाद ने श्रृंगार काल का नाम दिया है। बढ़ते हैं आगे प्रश्न संख्या 38। बालचंद बिजबाई भाषा दुहु नहीं लगन दूजन हाशा, जो ये पंक्तियाँ है ये किस कवि की है? तो आपको पता ही है विद्यापति जी की प्रमुख कवि रही है, प्रमुख पंक्ति रही है। तो विद्यापति जी से संबंधित देख लेते हैं और अन्य तथ्य। मैथिली कोकिल विद्यापति संस्कृत, मैथिल और अवहट्ट के प्रकार पंडित रहे हैं। उन्होंने एक दर्जन ग्रंथों की रचना की है, जिसमें कि कीर्तिलता, कीर्ति पताका और पदावली, ये तीन रचनाएं प्रमुख रही है। कौन कौन सी? कीर्तिलता, कीर्ति पताका और पदावली विद्यापति जी की प्रमुख रचनाएं रही है। पदावली विद्यापति की ख्याति का आधार रही है और विद्यापति की प्रसिद्ध काव्य जो पंक्तियां है वे वो है बालचंद बिजबाई भाषा दोहु नहीं लगन दूजन हाशा। विद्यापति का जन्म जो है 1392 ईस्वी में हुआ और मृत्यु 1448 ईस्वी में। वे शिव के भक्त रहे हैं विद्यापति जी, और लेकिन उन्होंने अपने प्रेम गीत और भक्ति वैष्णव गीत भी लिखे हैं। और कीर्तिलता और कीर्ति पताका की जो उन्होंने रचना की है वो अवहट्ट भाषा में की है और पदावली की जो रचना है उन्होंने मैथिल भाषा में की है। ये आपको ध्यान रखना है, मैथिली भाषा में पदावली की रचना की है और कीर्तिलता और कीर्ति पताका अवहट्ट भाषा की रचना है। कई बार पूछ लिया जाता है निम्नलिखित में से विद्यापति की पदावली को किस भाषा में लिखा गया है? तो इस प्रकार से अगर पूछ लिया जाए तो आप बता सकते हो। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी 39, किस रासो काव्य की कथा का वर्णन सुख व सुखी द्वारा किया गया? तो किस काव्य का रासो काव्य का वर्णन सुख और सुखी द्वारा किया गया? तो वो हो जाएगा हमारा पृथ्वीराज रासो। इससे संबंधित और अन्य तथ्य हम देख लेते हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी प्रश्नों को करेंगे क्योंकि भाई ज़्यादा लंबी वीडियो होने के कारण फिर अपलोड नहीं हो पाती, तो इसलिए देख लेते हैं। कम से कम 50 प्रश्नों को तो आज की क्लास में मैंने करने की सोची थी। देखते हैं कितने प्रश्न हो पाएंगे, तो देख लेंगे। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार पृथ्वीराज रासो की रचना सुख सुखी संवाद के रूप में हुई। जिन सर्गों में यह शैली नहीं मिली उन्हें प्रक्षिप्त या जोड़ा या मिलाया हुआ मानना चाहिए। इससे वे अंश से प्रसिद्ध होते हैं जिनमें इतिहास विरुद्ध तथ्य है। एक सेकेंड भाई, यहाँ से थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया, ये और अन्य किसी चीज़ का टाइप हो गया, तो इसको हम इतना ही रहने देंगे कि पृथ्वीराज रासो की जो रचना है सुख सुखी संवाद में हुई। यानी कि ये पूछा हुआ था किस रासो साहित्य की रचना सुख सुखी संवाद में हुई, तो किसकी हुई? पृथ्वीराज रासो की। और एक पूछा जाता है भृंग भृंगी संवाद की रचना, भृंग भृंगी संवाद की रचना किस ग्रंथ में हुई? वो हुई कीर्तिलता, जो कि विद्यापति की जी की रचना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 40, हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार दत्ता शब्द का व्यवहार मूलतः किस अर्थ में होता है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा छेदन के अर्थ में। प्रश्न संख्या 41, संत मत के अलावा शब्द या शब्द का प्रचलन किस पंथ में हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नाथ पंथ में। डॉक्टर पीताम्बर दास बड़थ्वाल ने गोरखनाथ की रचनाओं का संग्रह गोरखबानी नाम से संपादित कर हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग से प्रकाशित कराया था। शब्दी पद, राग सामग्री, शिष्या दर्शन, प्रांग संकली, नरवेबोध, आत्मबोध, अबे मात्रा जोग, 15 तिथि, सप्तवार, मेचंद्र गोरखनाथ, रोमावली, गायन तिलक, पंचमात्रा, इन 13 रचनाओं को बड़थ्वाल ने प्रमाणिक माना है। उसके बाद देख लेते हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने, एक सेकेंड, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार शब्दी गोरखनाथ की सबसे प्रमाणिक रचना मानी गई है। शब्दी या शब्द का प्रचलन नाथ पंथ में हुआ, संत मत में बहुत प्रचलित रहा। उसके बाद अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या 42, भारतेंदु हरिश्चंद्र के निम्नलिखित रूपकों में से भाण कौन सा है? भाण कौन सा है ये पूछा हुआ है। तो इनमें से जो है भाण नाटक रहा है, नाटक है ये विस्मय विस्मो धाम भारतेंदु।
विस्मय विस्मोद्यम जो नाटक इनका एक अनुदित नाटक है जो कि भाण में लिखा गया। और भाण क्या होता है, भाण ऐसे भी लिख सकते हैं, तो ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, भाण नहीं है ये भाण है। तो ये जो भाण का मतलब होता है कि एक हास्यरस रूपक या कोई दृश्य काव्य जिसमें कि केवल एक ही पात्र हो उसे हम भाण बोलते हैं। वो एक हम कह सकते हैं कि जो वो व्यक्ति होता है वो किसी काल्पनिक व्यक्ति से बात कर रहा होता है, इसे ही भाण कहा जाता है। ये आप ध्यान रखते हैं क्योंकि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भाण की भी रचना की, मुकरिया भी लिखी है और पहेलियाँ भी लिखी है, तो कई प्रकार की लावनी भी उन्होंने लिखी है, छापा भी लिखे हैं। तो उन्होंने के जो नाटक है भारतेंदु जी के वे अनुदित भी है और मौलिक भी है। कितने उनके अनुदित नाटक, 8 उनके अनुदित नाटक माने गए हैं और 9 उनके मौलिक नाटक माने गए हैं। देख लेते हैं और अन्य तथ्यों के अनुसार हम देख लेते हैं। तो भारतेंदु जी के मौलिक नाटक है वेदी की वेदी की हिंसा न भवती 1873 में। इस नाटक में भारतेंदु ने मांसाहार के कारण की जाने वाली हिंसा पर व्यंग्य किया है, यानी कि जो वेदों में हिंसा होती है उनसे हिंसा नहीं बताया गया। इस प्रकार से इस नाटक एक व्यंग्य के तौर पर यह नाटक लिखा है। किस सन में? 1873 में। फिर है प्रेम जोगिनी 1874 में, सत्य हरिश्चंद्र 1875, चंद्रावली 1875 और विस्मय विस्मोधम जो है भाण है। इन उसके बाद बात करें आगे, एक मौलिक नाटक है इनका ये। उसके बाद बात करें आगे भारत जननी की 1877, भारत दुर्दशा 1880, नील देवी जो इनका एक ऐतिहासिक नाटक माना गया है 1880, अंधेर नगरी जो कि इनका जो है 1881 ईस्वी में लिखा गया नाटक है। और अंधेर नगरी को ये माना है कि इस नाटक की रचना भारतेंदु जी ने एक ही रात में पूरी कर दी थी। इस नाटक में ब्रिटिश शासन व्यवस्था और धार्मिक पाखंडों का प्रहार भी किया गया है। उसके बाद देख लेते हैं आगे जो सती प्रताप इनका जो 1884 में लिखा गया। भारतेंदु जी के अनुदित नाटकों में कौन कौन से नाटक है देख लेते हैं। रत्नावली 1868 हर्षवर्धन द्वारा रचित संस्कृत नाटक का अनुवाद है और विद्या सुंदर जो है बंगला का अनुवाद है 1868 में। पाखंड विडंबन जो है 1872 में कृष्ण मिश्र प्रबोध चंद्रोदय का तृतीय अंक का अनुवाद है। और कपूर मंजरी 1875 में प्राकृत में रचित राजशेखर की रचना का अनुवाद है। फिर है मुद्रा राक्षस 1878 में गुप्तकालीन नाटक विशाखदत्त के संस्कृत नाटक का अनुवाद है। फिर है दुर्लभ बंधु शेक्सपियर द्वारा रचित मर्चेंट्स ऑफ वेनिस का अनुवाद है 1880 में। भारतेंदु जी आधुनिक काल को हम जब कर रहे हैं तो आधुनिक काल की एक क्लास हम पहले कर चुके हैं, तो क्लास नंबर 2 को हम करेंगे, कल करेंगे शायद, तो देखते हैं। तो उसमें हम भारतेंदु युग को ही करेंगे। तो भारतेंदु युग में भारतेंदु जी को हम पढ़ेंगे कि भारतेंदु जी से संबंधित जितनी भी प्रमुख रचनाएं हैं, जितने नाटक है, निबंध है, कहानी है, एक दो कहानी भी लिखी, एक कहानी भी लिखी है उन्होंने, और यात्रा वृत्तांत भी लिखे हैं। जितनी भी प्रमुख रचनाएं हैं और उन रचनाओं से संबंधित जो जो प्रमुख तथ्य बनते हैं सभी को हम कल की क्लास में कंप्लीट करेंगे आधुनिक काल के अंतर्गत। तो धीरे धीरे हम अपने कंटेंट को भी थोड़ा थोड़ा लेते हुए आगे बढ़ रहे हैं। साथ साथ अधिक से अधिक प्रश्नों के अभ्यास पर हम अधिक बल दे रहे हैं, क्योंकि लगातार अभ्यास ही आपको सफलता दिलाएगी। चाहे हम पहले कर चुके प्रश्नों को का अभ्यास करें या फिर नए प्रश्नों का अभ्यास करें, तो सभी प्रकार के कथनों से संबंधित, पंक्तियों से संबंधित सभी प्रकार के जो प्रश्नों के माध्यम से हम अभ्यास करते हुए संपूर्ण हिंदी साहित्य की तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं। धीरे धीरे हम जो है व्याकरण पर भी अधिक बल देते हुए हम प्रश्नों को करेंगे, क्योंकि भाई व्याकरण से संबंधित TGT PGT परीक्षाओं में बहुत ही अधिक प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। NTA NET में तो इनका जो है जो प्रश्नों की संख्या व्याकरण की नहीं होती, एक दो प्रश्न ही पूछा जाता है। तो संपूर्ण हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न अधिक पूछे जाते हैं NTA NET में, लेकिन TGT PGT परीक्षाओं में व्याकरण का अपना एक अहम रोल होता है। व्याकरण को भी हमें इग्नोर नहीं करना है। प्रश्नों की संख्या में हम व्याकरणों के प्रश्नों को भी जो है धीरे धीरे आगे बढ़ा लेकर के आएंगे। तो अब हम शुरुआत करेंगे। ये क्लासेस तो हमारी साथ साथ चलती ही रहेगी, जैसे कि संपूर्ण व्याख्या सहित प्रश्नों की जो श्रेणी, जो श्रृंखला चली हुई है ये, और कंटेंट की धीरे धीरे एक एक क्लास को बढ़ाते हुए संपूर्ण हिंदी से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों की तो हम कर ही रही है। तो साथ साथ मैं सोच रही हूँ कि व्याकरण सहित एक हम सीरीज शुरू कर दें हिंदी साहित्य के प्रश्नों की, जिसमें कि व्याकरण के प्रश्न भी शामिल होंगे और साहित्य के प्रश्न भी। प्रैक्टिस सेट भी हमें शुरुआत, प्रैक्टिस सेटों की हमें शुरुआत करनी होगी अधिक अभ्यास के लिए, अधिक से अधिक, क्योंकि उसमें नए प्रश्न भी आपको देखने को मिलेंगे और व्याकरण के उन्हीं प्रश्नों को हम लेंगे जो कि पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो अगर आप चाहते हो इस प्रकार से प्रैक्टिस सेट की हम शुरुआत करें तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके सजेशन दे सकते हो किस प्रकार से हमें शुरू करना चाहिए, NET level के क्वेश्चन चाहिए या फिर आपको TGT PGT से संबंधित, क्योंकि आपको भी पता है एक पाठ्यक्रम के अनुसार हम अपनी तैयारी करेंगे तो ही जो है आपको फ़ायदा होगा। TGT PGT का थोड़ा अलग अपना पैटर्न होता है और NTA NET का थोड़ा सा अपना अलग होता है। जब से ये सिलेबस चेंज हुआ है NTA NET का, ये आपको सभी को पता है, क्योंकि आपको कंफ्यूज में नहीं रहना है कि हम किस प्रकार से एक ही क्लास के अंतर्गत हम सभी जो है परीक्षा की तैयारी कर ले, ऐसा नहीं होता। तो आप थोड़ा सा अपने स्मार्ट तरीके से अपनी तैयारी को करोगे तो आपको सफलता भी तभी मिलेगी। तो इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, क्योंकि आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बताना आप किसके अकॉर्डिंग क्लास चाहते हो। NTA NET के अकॉर्डिंग अगर आप चाहते हो तो मैं NTA NET के पाठ्यक्रम के अनुसार जो ये उपन्यास, कहानी, निबंध है, इनसे संबंधित जो आजकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उन आधारों पर प्रश्न लेकर के आऊँगी, या फिर TGT PGT के आधार पर तो हम कर ही रहे हैं, तो आप बता सकते हो। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 43। निम्नलिखित में से दो समांतर कथा प्रसंगों पर चलने वाला शेषशंकर का नाटक कौन सा है? इनमें से दो समांतर कथा प्रसंगों पर चलने वाला शेषशंकर का नाटक कौन सा है? वो है एक और द्रोणाचार्य। देख लेते हैं आगे। शेषशंकर शंकर शेष विसंगति बोध से जुड़े नाटककार रहे हैं। उन्होंने एक और द्रोणाचार्य 1967 ईस्वी में विशेष ख्याति अर्जित हुई है। यह दो समांतर कथा प्रसंगों पर चलने वाला नाटक है। एक और अरविंद उसके परिवार और कॉलेज के प्रसंग, दूसरी ओर जो है द्रोणाचार्य उसके परिवार तथा युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, अश्वत्थामा, एकलव्य आदि के प्रसंगों का दर्शाया है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 44। कविता करना अत्यंत पुण्य का फल है। इस दुराशा और अत्यंत उत्कंठा से कवि जीवन व्यतीत करने की इच्छा हुई। यह संवाद जो है जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का है? तो ये संवाद जो है जयशंकर प्रसाद के स्कंदगुप्त नाटक का रहा है। और देख लेते हैं इससे संबंधित जो तथ्य बनते हैं। जयशंकर प्रसाद के प्रसिद्ध नाटक स्कंदगुप्त के प्रथम अंक में मातृगुप्त काव्यकर्ता कालिदास का कथन है। यानी ये पूछ किसका कथन है तो कालिदास जी का है, जो कि प्रथम अंक में मातृगुप्त नाम से दिया गया है। और कविता करना अत्यंत पुण्य का फल है। इस दुराशा और अनंत उत्कंठा से कवि जीवन व्यतीत करने की इच्छा हुई। संसार के समस्त अभावों को असंतोष कहकर हृदय को धोखा देता रहा, परंतु कैसी विडंबना, लक्ष्मी के लालों का भूभर्ग और शोभ की ज्वाला के अतिरिक्त मिला क्या? यह काल्पनिक प्रशंसनीय जीवन तो दूसरे की दया करना अपना अस्तित्व रखता है। तो ये पूरा का पूरा कथन इस प्रकार से कहा है। इस प्रकार से प्रश्न जो है NTA NET के अंतर्गत आपको देखने को मिलते हैं।
बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 45, ठेस कहानी के लेखक कौन है? तो ठेस कहानी के लेखक है फणीश्वरनाथ रेणु। फणीश्वरनाथ रेणु जो है ठेस कहानी के लेखक है। इनमें कथानायक सिरचन की सादगी व करुणा की पृष्ठभूमि में उनकी विलुप्त कला के प्रति ललक का मर्मस्पर्शी चित्रण किया गया है। सिरचन अगर ये पूछ लिया जाए किस उपन्यास का पात्र है तो ठेस कहानी है ये, ठेस कहानी का पात्र रहा है कौन? सिरचन। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 47, त्यागपत्र उपन्यास के लेखक कौन है? तो इनमें से त्यागपत्र उपन्यास के लेखक रहे हैं जैनेन्द्र जी। जैनेन्द्र जी के और अन्य उपन्यास देख लेते हैं। जैनेन्द्र का प्रमुख उपन्यास त्यागपत्र 1937 में प्रकाशित हुआ। हिंदी के सर्वश्रेष्ठ लघु उपन्यासों में मृणाल नामक भाग्यहीन युवती के जीवन पर आधारित यह मार्मिक कथा अत्यंत प्रभावशाली बन सकी है। और जैनेन्द्र के अन्य औपन्यासिक कीर्तियाँ जो रही है वो है परख 1929, सुनीता 1935, कल्याणी 1939, सुखदा 1953, विवर्त 1953, व्यतीत 1953, जयवर्धन 1956। उसके बाद देख लेते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 48, पुरुष परीक्षा किस कवि की रचना है? तो पुरुष परीक्षा आपको पता है विद्यापति जी की रचना है। विद्यापति के संबंध में आप लोग वैसे भी पहले पढ़ चुके हैं, तो देख लेते हैं। पुरुष परीक्षा विद्यापति की रचना है जिसमें कवि ने श्रृंगार रस के माध्यम से धर्म और राजनीति की शिक्षा दी है। यह लोकप्रिय पुस्तक है और 1830 ईस्वी में इस कीर्ति पर अंग्रेजी अनुवाद भी हुआ था और यह अनुवाद लॉर्ड बिशप टर्नर के परामर्श के से राजा कालीचरण बहादुर ने किया था। ये थोड़ा सा डेप्ट तथ्य हो गया, इतना ज़्यादा डेप्ट नहीं आता। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 49, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान पृथ्वीराज रासो को सर्वथा अप्रमाणिक मानने वालों में शामिल नहीं है? पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक रचना इनमें से किस विद्वान ने नहीं मानी? तो किसी ने पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक माना है, तो किसी ने अप्रमाणिक माना है, तो किसी ने अर्ध प्रमाणिक माना है। तो देख लेते हैं तथ्यों को। तो अप्रमाणिक मानने वालों में शामिल कौन नहीं है? वो है मोहनलाल विष्णुलाल पांडे। तो रामचंद्र शुक्ल, हीराचंद्र ओझा और बुल्लर ने पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक ग्रंथ माना है और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है, अर्ध प्रमाणिक।
और देख लेते हैं इससे संबंधित भी तथ्य। पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानने वालों में मिश्र बंधु, कर्नल टाड, मोहनलाल विष्णुलाल पांडे, श्याम सुंदर दास तथा अप्रमाणिक मानने वालों में जो है गौरीचंद हीराचंद ओझा, डॉक्टर बुलर, मुंशी देवी प्रसाद, डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल, कवि राज जो है श्यामल दास जो है पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानते हैं। और ये हमने ऊपर पढ़े पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानने वाले विद्वानों ने में और अर्ध प्रमाणिक मानने वालों में हजारी प्रसाद, सुनीति कुमार चटर्जी और एक रहे हैं हजारी प्रसाद, जिनी मुनि विजय, जिनी जन मुनि विजय के इस प्रकार से ही नाम है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी और सुनीति कुमार चटर्जी और मुनि जिन विजय है ये भाई, मुनि जिन विजय, इन्होंने जो है पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है। प्रमाणिक मानने वालों और अप्रमाणिक मानने वाले आप लोगों ने ऊपर पढ़ी लिए। उसके बाद देख लेते हैं आज का हमारा अंतिम प्रश्न हम है, देख लेते हैं। मोरा जो बनाना वेल रा भयो गुलाल कैसे कर देनी बकस मोरी लाल, ये बकस मोरी माल, ये पंक्तियाँ है, ये किस लेखक की है, किस कवि की है? तो अमीर खुसरो जी की है ये। देख लेते हैं अमीर खुसरो ने जो है आदिकाल के प्रमुख कवि रहे हैं अमीर खुसरो जी, और इन्होंने जो है इन तबला सितार और जो तबला सितार का भी आविष्कार किया था अमीर खुसरो ने। इन्होंने पहेलियाँ, मुकरिया, ढकोसले, दो सुकने, गजलें आदि की रचनाएं भी की है। ये आपको पता ही है। अमीर खुसरो को हमने जो है आदिकाल के अंतर्गत बिल्कुल डिटेल से पढ़ लिया था। कौन अमीर खुसरो के गुरु रहे हैं, कब उनका जन्म हुआ, किस प्रकार से जो है अमीर खुसरो ने की कौन कौन सी प्रमुख रचनाएं रही है, जैसे खालिक बारी इन रचनाओं के अंतर्गत क्या है, कौन से प्रमुख तथ्य रही है, ये सभी तथ्य हम आदिकाल में अमीर खुसरो को जब पढ़ा था हम पढ़ चुके हैं। तो इस प्रकार से जब हम थोड़ा थोड़ा व्याख्या सहित प्रश्नों को करते हैं तो हमारी पीछे की चीज़ें भी रिकॉल हो जाती है, रिवीजन हो जाती है, ध्यान आ जाता है कि इस लेखक के अंतर्गत या इस लेखक की रचना के से संबंधित कौन से महत्वपूर्ण बिंदु है। तो इसी प्रकार से व्याख्या सहित अगर आप प्रश्नों को करोगे तो आपको परीक्षा में काफ़ी मदद मिलेगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, एक बार से फिर कहती हूँ भाई प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि आपके लाइक से ही मोटिवेशन मिलता है। और कैसी लगी वीडियो कमेंट्स में आप बता सकते हो। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अगली क्लास में। Thank you, धन्यवाद।